हेलो फ्रेंड्स विल्कुम टो माई इस्टेडी फीडर फिजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों आज में आपके लिए बेस्ट कोश्चनों का सीरीज लेके आएं पचास कोश्चनों का सभी कोश्चन्स आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्डिन है एक भी कोश्चन्स को स्कीप मत कीजिएगा दोस्तों एक भी कुश्चन मेरे दोयर लाएगाए बेयर्थ नहीं होता तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आप यंपी टेट दिये हुए है उसमें बहुत सारी कुश्चन्स आपके आए हुए थे मेरे पढ़ाए हुए तो दोस्तों यदि आप फिजिकल सब्सक्राइब करते हैं तो आप सभी या हम सभी बहुत ही अपनी रफ्तार टेश कर देते हैं उस तेज रफ्तार में होता क्या है कि आप जो भी पढ़ते हैं वो सभी कर्फ्यूजन में हो जाता है आपको लगता है कि मैंने सब्सक्राइब पढ़ लिया जाम हाल में आपको लगता है कि मैंने तो सभी कुश्चन्स पहा हुआ है फिर मैंसे कंफ्यूजन क्यों रहा है मै सही answer नहीं दे पा रही हूं उसका ये क्यार है उसका clearance नहीं होता है आपके mind में clear नहीं होता है आपने तो पढ़ा सब कुछ होता है बट clear नहीं होता है जिसके चलते वहां पे आती हूँ भी question का answer हम सही नहीं दे पाते हैं वही आपको practice की कमी होती है तो वो कब होगा अराम से पहले से ही आप प्रिप्रेयर्ड रहेंगे यह नहीं कि परिछा नहीं कि आप फटापट फटापट सभी चीजे पलटना सुरू कर दिये माइन में एक आएक आप भार डाल दिये तो ओरलोड हो जाएगा लोड दीजिए पहले से ही लोड देते रहे ओर लोड मत करिए परिछा के समय कि आपका जो दिमाग है वो हैंग हो जाए और वहाँ यह तेय न कर पाये कि हाँ हमने क्या पाहा है क्या नहीं किलिए नहीं हो पाये इसके लिए आप अभी से प्रिप्रेड रही है जो भी एक्जाम को क्वालिफाई करना है क्योंकि competition इतना हाई है कि सभी लोग इतना पड़े हैं इतना तयारी किये हैं पहले का समय नहीं है कि आप थोई से तयारी में आप कोई एक्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे आपको इत अपना score चेक कीजिए जिस टॉपिक में आपको कमजोरी महसुस हो रहा है उसका answer नहीं दे पा रहे हैं उन सभी टॉपिक को clear कीजिए तो दोस्तों फोशन है कि ओलंपिक आधर्स वाक्ये में CTS पद इंगित करता है तो जैसा कि आप जानते हैं ओलंपिक आधर्स जो है आध 1881 में और ओलंपिक मोटो 1924 पेरिस फरंस में अधिकारी प्रिफ से इसको माननेता मिली ओलंपिक मोटो है CTS, RTS, 40S और एक चोथा जुड़गिया है इसके अंदर together, communator क्या है CTS, RTS, 40S, communator जिसको हम कहते हैं faster, higher, stronger, together याणि और तेज, और ऊचा, और बलसाली, एक साथ, यानि CTS का आर्ष्ट हुआ, CTS को हम कहते हैं faster यानि और तेज, अधिक तेज दवरना, RTS का आर्ठ होता है higher यानि कि और ऊचा, अधिक ऊचा कूदना, 40S का आर्ष्ट होता है stronger यानि और बलसाली, अधिक मजबूत होना, and combinator का earth होता है together यानि एक साथ चलना तो इस पर का हुआ cts, earth years, fort years यानि faster, higher, stronger combinator यानि together इसका earth होगा और तेज, और उचा, और गरसाली एक साथ चलना तो यहाँ भी क्या उचा है cts cts के क्या मतलब हो जाएगा cts को हम कहेंगे faster यानि और तेज, ठीक है सबसे तेज, यहाँ बे right हो जाएगा khaw, क्या हो जाएगा, khaw कर right होगा नेश्ट है, ओलंपिक खेलों में भारतिय टीमों की भागिदारी को नियंत्रित करने वाला निकाय है तो दोस्तों प्रते एक देश में ओलंपिक खेलों को भागिदारी के नियंत्रित करने वाला उस देश का ओलंपिक संग होता है तो भारत देश में IOA है क्या है? IOA है यानि Indian Olympic Association है जिसका फुल फार्म है Indian Olympic Association भारतिय ओलंपिक संग जिसकी उस अपना 1927 में सर्दुराबजी टाटा के नियर्जैशन में हुआ नेशन प्रथम आदुनिक खेल किस वर्स आयोज़ित किये गए तो प्रथम आदुनिक खेल आदुनिक ओलंपिक खेल दोस्तों तो यह छर्टे अपरेल 1806 में एथेंस के पैनाथोनिक स्टेडियम में हुआ और आधनी उलंपिक खेल के जन्में दाता है बैरेन पियरडी कोबार्टिन बैरेन पियरडी कोबार्टिन ने 23 जून 1844 में पेरिस में आई ओसी इंटरनेशन उलंपिक कमीटी की इस्थापना किया जिसका हेड़ क्वार्टर लुसाने सुर्जल लैन में है दोस्तो आई ओसी के बरतमान अध्यच ग्रेक बरकले हैं और आई ओए भारती उलंपिक स्थेंग के बरतमान अध्यच बनी है पीटी उशा इसको भी आप ध्यान में रखिएगा नेक्ष है किस नगर या राज ने सुच्छा के द्वारा युद्धाओं के प्रसिच्छ परबल दिया तो यह दिया आपका एस्पार्टा इस्पार्टा काल में क्या होता था यह युद्धाओं को एक प्रसिच्छ सेनिक तयार करना युद्धा तयार करना इसका उद्यस था इसमें क्या होता था जो भी अपंग या कमजूर बालक पैदा होता था उसको टाइगेस नामक परवस से फिकवा दिया जाता था यानि पहले से यह निशित कर दिया जाता था कि यह बिना काम के हैं इसपाअगा की सिच्छा का उद्ध से क्या पैदा करना था तो एक युधाओं को पैदा करना था उस इस्टेडियум का नाम क्या है जहां पर्थम आधोनी खेल आज़ी किये गए थे दूस्तों उस स्टेडियум का नाम था पैना थेनिक इस्टेडियूम next question है पेशी तंतु यानि जो मसल्ज फॉइबर है एक पतली जिल्ली से आच्छादित होता है जिसका नाम है जो पेशी तंतु है जिस जिल्ली से आच्छादित होता है घिरा रहता हुशे हम कहते है सारकोल लेमा और कोसी का जिस जिल्ली से घीरा होता है उसे काकाते हैं प्लाज्मा निमा या कोसी का जिल्ली सेल्स मेंब्रेन बोला जाता है पेशी तन तो जिस जल्ली से अच्छा जित होती है उसको सारकौल लेमा बोला जाता है नेक्ट है शक्ति में ब्रिधी किसके साशक्ति करण से होता है तो वो होता है शारकुल लेमा के नेक्ट है किसी पेशी के आकार में ब्रिधी किसमें ब्रिधी का प्रिडाम है तो दोस्तों जैसा कि आप जानते है जो इसके लेटर मसल्स होती है कांकाली पेशियां होती है उसके उसमें एक्टीन मायोसीन फिलामेंट्स होता है दो जड लाइने होती है क्या होती है यह आपक मायोसीन हो गया, क्या है, मायोसीन फिर यहाँ पर एक तीन हो गया ठीक है, एक तीन हो गया ठीक, यह आपका बीच वाला बीच में एक लाइन हो गया जब एक गेड़ लाइन जो होता है इन दो गेड़ लाइन के बीच के सरक्णाफ सारक मियर पेशी चर्णत्व की संपुझति है इस इकाई होता है बबालेश्च क्राइब क्यू canon कांट्रेक्ट होता है और दूनों जेड लाइन जो है वो पास आ जाती है दूनों जेड लाइन आप देखें होंगे इस प्रिंग जो आप खिजते हैं तो दूर दूर होता है उसकी जो भी साखाय है रोल है जब उसको आप छोड़ देते हैं कांट्रेक्ट होता है तो सभी पा तो जहिर सी बत है अकर में को प्धुशा है कि किसीविर्धी का प्रेडाम होता है? तो ए होता है आपका सार को मियर वे ठीक है नेश्र कौन सी रख्त कड़िकाएं बैक्टिरियल स्कुएंजर्स यानि की जिवालुक अपमार्जक कही जाती है तो दोस्तों बैक्टिरिया से रच्छा करता है बैक्ट्रियल इंस्फेक्शन से स्वेट रख्त कडिका यानि डबलू बिस्टी नेक्ट रख्त कडिका है लसिका ग्रंथियों में बनती है जैसा कि आप जानते है आरवी सी जो है रेट बूर मेरू से बनता है जो हमारी लंबी अस्थियां होती है उसके अंदर खोखला भाग होता है उसको हाइवेर्सियन नौल कहते है उसके अंदर अस्थि मज्जा होती है यानि बूर मेरू होती है तो white muscle fiber, white blood cells यहाँ पे sweet रखड़ी का राइट हो जाएगा नेश्ट है प्रती मिनट सांस में ली गई वायू का आयतन यान वैलियूम कितना होता है तो यह होता है प्रती मिनट में 5 लिटर हम वायू ग्रहड करते है नेश्ट है प्रती मिनट सांस में ली गई वायू के आयतन को यह भी कहा जाता है तो प्रती मिनट सांस में ली गई वायू के आयतन को मिनट आयतन बुला जाता है क्या बुला जाता है मिनट आयतन यानि की मिनट वैलियूम बुला जाता है नर्ट वॉायू का वह आयतन जो सद्रार रिखिर स्वास्त-च्प्रो फ़ेप्रू में जाता है तो दोस्तो स्वास्त-च्प्रो से ब्रीडिंग होता है और शौन ऑन मैंदर युक्त बूलाएं और स्थाहर कि ईतनल बहुते हैं इसको बोला जाता है टाइडल बल्लीव संधी की नीचाोड बहुते हैं उपवीयू एक होता है कम्प्लिमेंटरी यह करते हैं आपसिस्ट वायू जिसे पूरे बल के साथ एकस्पाइरेशन यानि वायस्वसन के पस्चाज फेफों में जो कुछ वायू बच जाती है उसी वायू कहते है रिशिडियूर एयर इन सब को मिला करके बनता है दोस्तों टोटल लाइन कैपिसिटी एक होता है वायू बड़ी मात्रा जो स्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है यानि कि वाय्टल करड़ी की जो जयलीट चमता होती है ये फेपरों की वह चमता होती है जो एक बार पूर रूप से अंतर स्वासन यानि इस्पाइरेशन चर जो हवा वायर स्वासन यानि एक्सपाइरेशन के दिवार two लेन निकाले जाती है उसकी मात्रा को वायर्ल कोष वाइटन करपीसिटी ग्यात करने का सुत्र होता है डायल्वेल्यू प्लास कंपलीमेंट्री तुप्लेमेंट्री एंटेश आपका रहां तीन हजार एमन एंडे जो supplementary parisist yu है वो हो जाएगा 1200 ml इसके बराबर हो जाएगा 1600 ml ठीक है यानि कि वडल के बिसिटी बराबर कितना होता है 1600 ml 500 ml आपका टैडल वल्लिम हो जाएगा 300, 3000 ml आपका complementary year हो जाएगा और supplementary year 11 ml कुल क्या हो जाएगा 1600 ml ठीक है 1600 ml ठीक है अगर इस तरीके से पुछेगा कि कितना लीटर होगा तो 4.6 लीटर ऐसे हो जाएगा अगर में पुछेगा तो 400 इस प्रकार 46 ml आपका वाइडल केपिसिटी हुआ जब पुछेगा टोटल लाइड केपिसिटी टोटल लाइड यानि फेपिसिटी की कुल छमता टोटल लाइड केपिसिटी फेपिसिटी की कुल छमता क्या होता है कि वह वाइड की वह चमता वाइड की वह कुल मात्रा जो फेपिसिटी में समा सकती है तो Total Line Capacity गयाद करने का सुत्र होगा Water Capacity प्लस Recidual Air Water Capacity छीहाद से यमल हो गया Recidual Air जो आपका सौसन के बाद जो प्रेवर में कुछ वाईू बच जाती है उसी को Recidual Air या आवसिछ वाईू कहते हैं तो Total Line Capacity गयाद करने का सुत्र होता है Water Capacity प्लस Recidual Air residual here 1200 ml होता है तो vital capacity आपका कितना आया है vital capacity आपका आया है 1600 ml कितना आया है 1600 ml plus हम 1200 ml जोड़ देंगे कितना आजाएगा 1500 ml ठीक है 1500 ml इसको हम लिटर ने बोलेंगे तो 5.8 लिटर ठीक है 5.8 लिटर तो vital capacity 46 लिटर total length capacity 5.8 लिटर अपका राइट हो जाएगा नेफ्ट एक अन्ता स्वसन यानि inspiration कितनी आवधी का होता है तो एक अन्ता स्वसन यानि inspiration जो होता है वह होता है 2 सेकेंड का ठीक है यानि कि एक सास लेने में पांच सेकेंड का समय लगता है तो एक अन्ता स्वसन में दो सेकेंड का समय लगता है नेफ्ट एक कौनी से कलाई तक की मुख्य अस्थिया है तो कोहनी से कलाइस तक की जो फूर आर्म होता है उसमें रेडियस अल्ला हर्डिया होती है अंग उठे की तरफ की जो हर्डी होती है उस रेडियस होती है अंग उठे की तरफ से होकर की सीधे कोहनी तक जाती है एंग छोटी उमली की तरफ से होकर कि जो कोई तक जाते हैं उसे अल्ला काते है नेश्टा सिट कमांड में स्प्रिंटर किस इस्थिती में होता है तो दोस्तों जैसे कि स्प्रिंट दोड़ों में तीन कमांड होता है आनियर मार्क, सिट, एंड गन फायर और लंबी दूरी की दवड़े में सो दूसों चार्सों मिटर दूर आता है और आपका लंबी दूरी की दूर्ड़े 400 मिटर से जादए कि आती है स्प्रिंट दूर्णों में तीन कमांड का यह उचिया जाता है आने और मांक, सेट, अनल गरन फायर और इससे जारे की दूरे में लंबी दूरे की दूरे में आरियर मार्क एंगर फायर दो ही कमार्ड दिया जाता है जो सेट कमार्ड होता है आरियर मार्क एंग सेट उसमें पुरा भार हमारे कंधो और हाथों पर होता है उसमें जो इस्थिती होती है और इस्थि सामया वस्था होता है और इस्थि संतुलन होता है नेश्ट है एक खिलाड़ी किस चाल से 10 सेकेंड में 100 मीटर डोड़ेगा तो आप अराम से निकाल सकते हैं कि चाल से 10 मिटर प्रती सेकेंड ड़गेगा तो 10 सेकेंड में कितना ड़ड़ेगा? 100 मिटर नेक्ट है दोड़ों के अंत के निकट धावक पर असर डालने वाले बॉल है दोड़ों के अंत में कौन सा बॉल असर करता है तो उसमें आपका वीट यानि भार, घरसर यानि फ्रिक्शन, वाई उप्रतिरोध यानि एर रसिस्टेंस इस सभी चीजे आपको असर डालती है जैसे दोड़ों बल जो है दो प्रकार को होता है एक इंटर्नल फोर्स एंड एक एक्स्टर्नल फोर्स इंटर्नल फोर्स में हमारा मुसल्स आ जाता है, मुसल्स दोरा लगाएगे बलको इंटर्नल फोर्स कहेंगे एंड जो वाहर रुप से बल लगता है उसमें ग्रिविटेशनल फोर्स, एर रसिस्टेंस, फ्रिक्शन, वेट इस सभी आ जाएंगे नेशनिल में से कौन सी संधी का प्रारूप नहीं है, तो दोस्तों संधी का प्रारूप कौन नहीं है, आपको ध्यान से उतर देना है, कई बार इस पॉइंट को पढ़ाया गया है उतर आप गलत में दीजेगा, यहाँ पर आपसन है, फाइबर्स यानि तन्तु में ज्वाइंट एंड उपास्थी सम यानि कॉर्टिलेस लेजियस ज्वाइंट एंड स्लेशमक यानि साइनुवियल ज्वाइंट इस तीनों आपकी क्या है, संधी है, बट आपका नहीं है, ठीक है, यहाँ पर फाइबर्स ज्वाइंट को हम अचल संधी कहते हैं, कार्टिलेजियस ज्वाइंट को हम अधचल संधी कहते हैं, एंड साइनुवियल ज्वाइंट को हम कहते हैं, चल संधी, तो संधिया तिन ज्वाइंट तिन प्रकार के होती है, चल, अचल, fibers joint other chal sandi को cartilage joint and chal sandi को sinuil joint नेश संधियों का अधियन कहलाता है संधियों का अधियन कहलाता है orthology and osteo के अधियन को osteology पेशियों का अधियन को myology स्वच्छन्द रूप से चलायमान संधियों का एक अन्य नाम है स्वच्छन्द रूप से चलायमान यानि कि चल संधि की बात कर रहा है तो चल संधि को हम क्या कहते हैं? चल संधि को हम कहते हैं डायर्थ्रोसिश क्या बोलते हैं? डायर्थ्रोसिश बोलते हैं जैसे कि मैंने कई वार आपको बहुत सारे वीडियो देमें ट्रिक बताए हुआ है, क्या ट्रिक बताए है? D, A, S D, A, S D से होगा Diathrosis यानि की D, A, S चल, अधचल और अचल ऐसे याद कर लेजिए चल, अधचल और अचल D से Diathrosis यानि चल संधी को कहते है A से Emphyarthrosis यानि अधचल संधी को कहते है And Yes से Sinathrosis जिसे अचल संधी को कहते है नेशर दबाव यानि Stress है तो दोस्तों दबाव यानि Stress जो है वह इस्थिटी के अनुसार लाभकर और हानिकारक दोनों हो शकती है नेशर मासलू आसकताव को क्रम परंपरा में निचले अस्थान पर रखता है तो मासलू ने आसकता का सिधान दिया हूने अपने मासलू आसकताव को जब करम परंपरा है उसको सबसे निचले अस्था पर रखता है सारिक समंधी कारियों को सबसे निचले अस्था पर रखता है नेशर मासलू की आसकताव की करम बदता के कि शिखर पर कौन सी आसकता को रखता है तो सिखर पर आत्म सिध्धी को रखता है शिखर पर किसको रखता है आत्म सिध्धी को रखता है सबसे नीचे रखता है सारी समंधों को सिधान्त किस ने दिया Dr. métier इटर फोर सीधान्त को सब्सक्रेटिक से कह आए सथान्त थील थील थेल थेलेशंद क्यों पर सब्सक्रेटिक सेसरी में ने क demonstrator को कौन कौन से तिन सिडियों बाटा है इसका एक जट एंसर यहां पर पता नहीं चल रहा है तो इसको देखना पड़ेगा नेस्ट है निन में से कौन अंतर भूत अभीप्रड़ा इंटरिक और वाह अभीप्रड़ा होती है तो इसमें बेतन जो है बेतन यह वाह अभीप्रड़ा है फीट बेक भी आपको वाह है अभीप्रड़ा है लेकिन खेल की अभी रूजी यानि स्पोर्स इंट्रेस्ट जो है आपकी रूजरूजी है किसी चीज़ में वह अंदर से आती है आपका यह नेश्टा अभीप्रेड़ा का द्वीकारक सिधान्त किस ने दिया तो दोस्तों बुद्धी का एक कारत सिधान अलबर्ट बीने दिया है 1905 में अभिप्रेड़ा का दुवी कारत सिधान दिया है हर्जबर्ग ने इनकी सीखने की सिधान को सक्री अनुकुलित अनुक्रिया का सिधान, आरियस का सिधान भी बोलते हैं, यह अंप्रिड़ा को मुल मानते हैं, इहोंने चुहे पर प्रयोग किया था नेश्ट है बालक को समाजी एवं सांस्क्रितिक संसार से परजित कराने वाली प्रक्रिया को किस नाम से जानते हैं तो इस प्रक्रिया को कहते हैं सोसियो लाइजेसन यानि समाजी करण समाजी करण में प्राथनिक घुमिकादा करता है परिवार एंडीतिये के विद्याले मीदिया आदी आदी Next है समाजी करोड यानि सोसियल लाइजेशन द्वारा मानों सीसियू का बिवहर कैसा हो जाता है तो कैसा होता है दोस्तो रिफाइंड यानि परिमार्जित हो जाता है रिफाइंड यानि परिमार्जित हो जाता है कैpersendeu नेक्ट एप बालग यहुं का समाघी करण याना सोचिल आवलग होता है क्यों होता है क्योंकि दूनों से लग अलग भुमीकाण प्रत्यासा के कारव क्योंकि प्रते एक ब्यक्ति में दोस्तों अलग-अलग भुमिकाएं होती है अलग-अलग छंताएं होती है अलग-अलग एक्सप्रेस करने की छंता होती है किसी ब्यक्ति के ना रंग-अलग होता है ना तो उसके कारव करने की जो क्वालिटी होती है बर चम्तायं होती है उसके कारण ही अलग-अलग प्रकार के समाजी करूण होता है प्रते एक बालग में दस बालग है दस बालग में अलग-अलग भुमिकाय होंगी इंडिवीजर डिफ्रेंसेश होता है बेक्तिकत भिंता वाले पार्ट में आपने पढ़ा होगा नेश्टा मानों के समाजी के यो मानसी की विकास के लिए कौन सी अवधी अपेच्छा कृत अधिक महत्पुर होती है तो समाजी के यो मानसी की विकास की बात कहा है तो यहाँ पे आपका सबसे ज़्यदा मांसिक विकास होता है आपका जन्म के पांच वर्स में क्योंकि वह एक दम सुनने होता है और चीजों को देख देख करके अफजरूर करता है और जन्म से पांच वर्स तक में जितना विकास होता है सारी का मांसिक उतना विकास कभी नहीं होता है नेशानिन में से कौन सा कारक यानि सोसिल ओडियसन एलिमेंट का महतपूर प्रभावक है तो यहाँ पे आपका राइट एंसर हो जाएगा अनुवान सिक्ता भी है, प्राकृतिक कारण भी है, रिटी द्वाज अपरंपराय भी है नो दोस्तों, यहाँ पे आपका क्या बुला है, समाधिक का महतपूर प्रभावक बुला है तो वो होता है, जैसे आपके घर में महाओन होगा, रिटी रिवाज, परंपराय होंगी उस परका के बच्चे का समाओडी करण हो जाएगा उस पर कर बच्चे का क्या हो जाएगा समाजी करण हो जाएगा next है समाजी करण की प्रकार के प्रक्रिया को प्रसाहित करता है तो साहस के साथ कार करने में की सम्यक यानि उची तरुप से कार करने में तो समाजी करण होता है, वो सम्मयक यानि उची तुरुप से कारे करने में प्रसाहित करता है। नेश्ठ समाजी करण के लिए क्या आती आवस्यक है? तो समाजी करण के लिए क्या आती आवस्यक है दोस्तों? तो सबसे ज़्यदा आउश्यक होता है प्रारंबिक समाजिक संपर्थ नेश्ठ समाजिक करण यानि सोशियल लाजेसन निम्ने में से कौन किसमे होता है तो सीशियों में भी होता है पुर्सों में भी महिलाव में भी सरी में समाजिक करण होता है नेश्ट है नाकाउट पधती कितने प्रकार की होती है तो दोस्तों नाकाउट टूर्णामेंट जो होता है वो चार प्रकार की होती है कितने प्रकार की? चार प्रकार की कौन कौन सी सिंगल नाकाउट एंड दूसरा है सातोना टूनामेंट यानि कॉंसोलेशन टूनामेंट तिसरा डबल नाकव और चोथा वेगनान वाइल्ड एलिमिनेशन टूनामेंट जिसे मुलर एंडरेशन प्लेवैक मेथद भी बूला जाता है टूनामेंट की बारे में आपको एक तम फैक्ट जनकारी बहुत ही कम समय में जानना है तो नाकव टूनामेंट, लीग टूनामेंट, कॉंबिनेशन टूनामेंट, चैलेंज टूनामेंट, चालों के बारे में मैंने डीटेलें बता हुआ है वो भी कम समय में आपको सभी जनका दिया गया है उस वीडियो को आप देख सकते हैं नेशन दिन मेंशिक कौन सा नाकाउट पधती का प्रकरण नहीं है तो दोस्तो नाकाउट चैपरका का होता है सिंगल नाकाउट, कॉंसलेंशन टूनामेंट यानि सातोना यहाँ पर आपका कॉंसलेंशन नाकाउट के अंतरकत है प्रेगनाल वाइल पधती भी है सिंगल नाकाउट भी है बट पिरामेट पधती नहीं है क्योंकि पिरामेट पधती जो है चैलेंज टूनामेंट का भाग है चैलेंज टूनामेंट दो परकार का होता है ladder type, ACV प्रकारका का दूसरा pyramid type. प्रकार मिद प्रकारका होता है जिसे spiral wave विधी भी कहते हैं Next है सरवांगीर संबंध निन मेंसे किस संबुह वारग की विसेश्था है तो सरवांगीर संबंध जो है वह हम है प्रात्मिक संब्ध की विसेश्था है जहां संपन्द्र की बात आए, वहां पे परिवार ही होगा निम्ने से कौन सा समुः, प्रात्मिक समुः यानि प्रामरी ग्रूप नहीं है तो परिवार, पडोस, क्लीरा समुः इस सभी प्रात्मिक समुः है क्यानिकी उपरोग सभी आपका राइट हो जाएगा नेश्ट है क्लीरा समुः, स्पोर्स ग्रूप, समुः के निम्ने में से किस वर्ग में आता है तो क्लीरा समुः आपका प्रात्मिक समुः में आता है किसमें समुः आता है? प्रात्मिक समुः में आता है तो सोशीलाज जिसर समाजी करव की पात्मिक सम्मु में इस परिवार किड़ा समुम परोश आ जाता है एंडीटी सम्मुम में विद्याले, मीडिया आवी आते हैं नेश कैक कॉंसोलेशन प्रतिवीता कितने प्रकार की होती है तो यानि दोस्तों कॉंसिलेशन यानि कि नाकाउट का भाग है जो दो प्रकार की होती है प्रकार वान प्रकार टू नेशा किस प्रतियोगिता पधती में एक टीम को सभी टीमों से खिलना पड़ता है तो लीग यानि राउंड रॉबिंग टूनामेंट में एक टीम को सभी टीमों से खेलना पड़ता है जिबकि नाकाउट में क्या होता है कि एक बाई जो टीम हार जाती हो प्रतिक्ता से बाहर होती चली जाती है फटाफट निड़े हो जाता है नेशर राउंड रॉबिंग प्रतिक्ता में के सिंगल लीग प्रकार में कुल मैचों की संख्या निकालने का सुत्र क्या है तो सिंगल लीग में राउंड रॉबिंग टूनामेंट दो प्रकार का होता है सिंगल लीग और डबल लीग इसमें फिस्ट दाने की विद्यातीर होती है साइकल, टेबुलर एंड इस्टेयर केस में था तो सिंगल लीग में कुल मैचों की संख्या ग्याद करने का सुत्र होता है यन N-1 अपान 2 जैंकि डबल लीग में ग्याद करने का सुत्र होता है जैंकि बस अपान 2 अब हटा देंगे यन N-1 हो जाएगा डबल लीग का और सिंगल लीग का हो जाएगा यन N-1 अपान 2 नेश्ट तैयारी काल में यानि फिरियोडाजेशन में सहन सिल्ता यानि कि इंडरेंस विकास के साथ-साथ प्रदर्सन के कारकों को बनाए रखना होता है यह कथन किसका है तो यह कथन है मेट वी एव का नेश्ट है प्रदर्सन के अन्य कारकों को जियोगा तियोग बनाए रखने के साथ-साथ खिलाडी में विकास किया जाता है यह कथन है तो यह भी कथन है मैट वी एव का किसका कथन है मैट वी एव का नेक्स कोश्चन है कि प्रसिछड चक्र का समय 5 से 10 दिन का होता है यह कौन सा चक्र होता है दोस्तों यह चक्र होता है माइक्रो चक्र कौन सा चक्र होता है माइक्रो चक्र जैसा कि प्रसिछर चक्र यानि ट्रेनिंग शाइकल तिन प्रकार का होता है मैक्रो चक्र, मीजो चक्र, मैक्रो चक्र मैक्रो चक्र जो होता है इसको ट्रेनिंग योजना भी कहते है या सबसे बड़ा ट्रेनिंग शाइकल होता है तीन से बारा महिना यानि एक साल तक का होता है दूसरा चक्र होता है मीजो चक्र जिसे मासिक ट्रेनिंग चक्र या मासिक चक्र या आवसन चक्र भी बोलते है या तीन से छे सक्ता यानि एक से डिव माह का होता है यानि तीस से पैतालिस दिन का एंड तीसरा होता है माइक्रो चक्र जो 3 से 10 दिन यानि एक सब्ताह का होता है इसलिए इसको सब्ताहिक चक्र योजनाभी और सुछ में ओधी चक्र भी बोला जाता है सबसे छोटा चक्र होता है नेश्टर माइक्रो चक्र का दुसरा नाम क्या है तो दोस्तो माइक्रो चक्र का दुसरा नाम है सब्ताहिक परिछर चक्र दोस्तो यहाँ वे कुछ दिया हुआ है नोट करके कि प्री मेडिकल के एलियन इस्टडी मेटेरियल के अरुसाथ टाइडल वैल्यूम 500 एमल है जैसा कि मैंने पहले बता दिया है एक मिनिट में स्वास की तर 12-20 बार, तो एक मिनिट में स्वसन में वायो के आयतन 6-10 लितर होता है तो दोस्तो यह था 50 YM CQ कोस्टन जो आपके लिए very very important थे सभी कोस्टन आपके लिए very valuable थे दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा किसी कोस्टर में डाउट होगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताईए और ज़्यादस जारी वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों और लगे रहे हैं इसी तरह मेरे चैनल पर डेली वेसे से प्रैक्टिस कीजिए तो इसी तरह की वीडियो डेली वेसे से पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी बेल आइकें को प्रेस कर लेजी जिसे न्यू वीडियो का अब तक पहुछता रहेगा तो मिलती है नेक्स्ट प्रैक्टिस चैट के साथ तब तक के लिए जैए